Everyone, welcome back to my channel. So guys, आज की अपडेट बहुत ही बड़ी है। सो, ये इंजीनियरिंग सर्विसेज 2023 की तरफ से अपडेट है। सो, यहाँ पे एक ऑफिशियल आरटीआई रिप्लाई है जिसमें वैकेंसीज डेटा टोटल इंक्रीज हो चुकी है and yes this is totally officially okay. पहले 327 वैकेंसी थी, अब टोटल 486 हो चुकी है और ये टोटल ब्रांच वाइज हुई है, इन एवरी ब्रांच हुई है। लाइक सिविल में कुछ डिपार्टमेंट्स की वैकेंसीज ऐड हुई है, इलेक्ट्रॉनिक्स में ऐड हुई है। Okay, I will show you branches wise vacancies. Now let's get into detail. ये uh, पहले की वैकेंसी का डेटा है, यहाँ पे आप देख सकते हो सिविल में forty, sorry one forty five vacancy थी और uh, यहाँ पे मैकेनिकल में यू कैन सी यहाँ पे टोटल 42 सीट थी उस टाइम पे। ये पहले का डेटा मैं बता रही हूँ, अभी जो लेटेस्ट डेटा है I will show you. Electrical में you can see 77 seat थी और इलेक्ट्रॉनिक्स में 63 थी, तो टोटल 327 वैकेंसी थी उस टाइम पे। बट अभी जो लेटेस्ट डेटा है लेट मी शो यू. तो ये ऑफिशियल डेटा है इस बार का। Firstly I would like to thanks Vivek जिन्होंने ये मुझे आरटीआई शेयर करी। तो मैं सबको बोलती हूँ, अगर आपको, अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है, कोई अपडेट है या कोई आरटीआई रिप्लाई डेटा है तो आप मुझे ईमेल पे शेयर कर सकते हो, जिससे हम सब लोग उस चीज़ से अवेयर हो सके और जो भी कैंडिडेट्स एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनको ये अपडेट मिल सके। Okay, so now coming to official data, you can see civil की जो अ, अभी वैकेंसी हो चुकी है वो 211 हो चुकी है, पहले 145 थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो A E E civil in border road engineering services में यहाँ पे ये टोटल 82 सीट है, तो ये ऐड हुई है। ओके, तो इस तरीके से हर ब्रांच में कोई ना कोई डिपार्टमेंट वैकेंसीज ऐड हुई हैं। और अगर मैं मैकेनिकल की बात करूँ तो 42 से 57 सीट हो चुकी है, यू कैन सी यहाँ पे 57 है। Now coming to another branch, तो ये इलेक्ट्रिकल वालों के लिए है। यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी सीट भी 80 हो चुकी है, पहले 77 थी। नाउ कमिंग टू इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए सबसे ज़्यादा यहाँ पे अच्छा चांस है, अप्रॉक्स डबल सीट हुई है, इनकी पहले 63 थी। Now I T S department vacancies add हुई हैं, तो आई टी एस में पहले बारह सीटें थी, जाके अब 57 हो चुकी है। ओके, तो I T S department electronics में सबको चाहिए होता है। This is very golden opportunity for you. जिनका भी प्री में सिलेक्शन हुआ है, आप मेंस की प्रिपरेशन अच्छे से करो। ओके, जो भी टेस्ट सीरीज़ वगैरह है आप उनको अच्छे से लगाओ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल 138 सीट इलेक्ट्रॉनिक्स की है। इन टोटल अगर मैं बात करूँ तो इंजीनियरिंग सर्विसेज 2023 में 486 वैकेंसीज हो चुकी हैं। ओके, जो कि पहले 327 थी। तो ये ऑफिशियल डेटा है, nothing is in, nothing it is in fake. Okay, so इस तरीके से आप देख सकते हो हर वेके हर ब्रांच में किसी न किसी डिपार्टमेंट में वैकेंसीज ऐड हुई हैं। ओके, सो यार this is the very official update for you. मुझे लगा आपसे शेयर करूँ जिससे आपको थोड़ा मोटिवेशन मिलेगा और ज़्यादा प्रिपरेशन अपनी बूस्ट करने के लिए। Okay, so yeah this was the update for today. And अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन या कोई अपडेट मिलती है तो आप मुझे मेल कर सकते हो। And also if you are having any query regarding any update और एनी वैकेंसीज, तभी आप मुझे ईमेल कर सकते हो। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो जहाँ पे मैं ऑलमोस्ट सारे पीडीएफ या जो भी चीज़ें होती है मैं शेयर कर देती हूँ, बिकॉज हर बात की वीडियो बनाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। Okay, So yeah, this was the update for today, and if you want any kind of technical job updates then you can subscribe Technical Groww. Thank you guys, thanks for watching.